हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का टॉपिक स्टडी में स्वागत करता हूं। दोस्तों ये जीके का पार्ट 49 है। इससे पहले 40 पार्ट 48 पार्ट अपलोड हो चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वो भी आप देख सकते हैं। और जो भी मेरा दोस्त इस वीडियो को पहली बार देख रहा है तो वो नीचे रेड कलर का बटन दबा करके घंटी का आइकन को ऑन कर ले, ताकि जितने भी लेटेस्ट पार्ट आते रहें उनका मैसेज आपके पास पहुंचता रहे। दोस्तों घंटी का आइकन जरूर ऑन कर ले, तभी आपके पास मैसेज आते हैं। घंटी का आइकन ऑन होने के बाद कुछ ऐसा हो जाता है, तो आप इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। इसमें हम पढ़ेंगे कुछ महत्वपूर्ण जी क्वेश्चन, सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, स्पेशली जो आपके अभी चल रहे हैं, आने वाले हैं अभी एमपी पटवारी, यूपीएसआई या फिर BIHAR SI, तो आप इनको थोड़ा ध्यान से पढ़े, जो भी जिन भी कैंडिडेट ने इनका भर रखा है फॉर्म। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें। वह पुर्तगाली कौन था जिसने गोवा पर अधिकार कर लिया था? तो कौन था दोस्तों वो? अल्फांसो दी अल्बुकर्क। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का पहला गवर्नर जनरल कौन था? वान हेस्टिंग। किस यूरोपीय देश ने भारत में सबसे पहले अपने व्यापार फैलाया? पुर्तगालियों ने। वास्को डी गामा भारत कब आया? चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। वास्को डी गामा भारत में किस स्थान पर उतरा? कालीकट में। वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? पुर्तगाल का। सभी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। किस अंग्रेज ने सम्रा-, किस अंग्रेज ने सम्राट जहांगीर के दरबार में आकर भेंट की थी? सर टॉमस रो ने। गोवा, दमन व दीव व उपनिवेशीकरण किसके द्वारा किए गया? पुर्तगालियों द्वारा। अंग्रेजों ने अपनी प्रथम कंपनी लगाने के लिए किससे अनुमति प्राप्त की? जहांगीर से। अंग्रेजों ने अपनी प्रथम फैक्ट्री कहाँ लगाई थी? सूरत में। बहुत बार पूछा जा चुका है। भारत के समुद्री मार्ग की खोज किसने की? वास्को डी गामा ने। तो ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन हम पढ़ते हैं आपका तृतीय कर्नाटक युद्ध की संधि का नाम था पेरिस की संधि। वास्को डी गामा के कालीकट पर उतरने पर उसका स्वागत किसने किया था? तो किसने किया था? कालीकट के राजा जमोरिन ने। ब्रिटिश के साथ बेसिन की संधि किस पेशवा ने की थी? बाजीराव ने। किस पुर्तगाली ने नीले पानी की नीति अपनाई? फ्रांसिस्को दी अल्मेडा। भारत में पुर्तगाली साम्राज्य का संस्थापक किसे माना जाता है? अल्फांसो दी अल्बुकर्क को। पुर्तगालियों का भारत का पहला गवर्नर कौन था? फ्रांसिस्को दी अल्मेडा। भारत आने वाला प्रथम डच नागरिक कौन था? कॉर्नेलिस डेस्थामा।
ठीक है दोस्तों, डचों ने गोवा पर आक्रमण कब किया? 1639 ईस्वी में। और डुप्ले भारत का फ्रांस गवर्नर कब बना? 1742 ईस्वी में। जागीर ने किसे खान की उपाधि दी? हाकी इसको। आगरा व सीकरी पहुंचने वाला अंग्रेज व्यापारी कौन था? Ralph Fitch। डचों ने अपनी पहली फैक्ट्री 1605 ईस्वी में कहाँ स्थापित की? मसूलीपट्टनम। भारत का कौन सा नगर द्वीप पर निर्मित है? मुंबई। ठीक है दोस्तों। दोस्तों ये कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपके, मैं पढ़ रहा हूँ यहाँ से। पुर्तगालियों ने पहली व्यापारिक कोठी कहाँ स्थापित खोली? कोचीन में। अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कब लगाई? 1612 ईस्वी में। किस शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्रदान की? शाह आलम ने। ठीक है, भारत में पहली बार मुद्रा मशीन का स्थापना किसने किया? पुर्तगालियों ने। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इंटरलोपर्स कौन है, कौन थे? अनधिकारित व्यक्तियों के रूप में समुद्री लुटेरे इंटरलोपर्स उन्हें कहा जाता था। उस समय भारत का बादशाह कौन था जब inter sorry East India company की स्थापना हुई? अकबर। किस वर्ष फ्रांस की सरकार ने भारत में स्थित फ्रांसीसी बस्तियों का अधिग्रहण भारत को सौंपा था? उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में। वांडिसवा का युद्ध कब हुआ? 1760 ईस्वी में। तो दोस्तों यही थी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आपको अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक का बटन दबाना न भूलें और अपने सभी दोस्तों के साथ में भी शेयर करें। और दोस्तों हमारे जो 48 पार्ट अपलोड हो चुके हैं वो भी बहुत महत्वपूर्ण है, आप उन्हें सभी को एक साथ में देख सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा कर के और कमेंट बॉक्स में भी जा कर के। अगर आपको वो लिंक नहीं मिलता है सभी पार्ट्स का तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपको सारे सभी को लिंक सेंड कर दूंगा कमेंट बॉक्स में ही। ठीक है दोस्तों, और आप हमारी प्रीवियस वीडियो भी देख सकते हैं, ये वाली और ये वाली। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।